हेलो फ्रेंड्स, सबसे पहले शुरुआत करेंगे ग्लोबल news से। तो यूएस मार्केट में जो चार साल से रेट कट का वेट किया जा रहा था, पहला रेट कट आया और फेड काफ़ी एग्रेसिव था रेट कट करने में। हाफ पॉइंट का रेट कट उन्होंने किया है, फिफ्टी बेसिस पॉइंट का। अब उसके बाद मार्केट में जो मार्केट थोड़ा पहले ऊपर ट्रेड कर रहा था, सारी अपने गेंस गंवाता दिखा और नेगेटिव जाके मार्केट बंद हुआ। अगर डाउ की बात करोगे, डाउ लगभग point two five percent, S and P की बात करोगे वो भी पॉइंट टू नाइन परसेंट और नैस्डैक भी लगभग पॉइंट थ्री वन परसेंट नीचे जाके बंद हुआ। उसका रीज़न यही माना जा रहा है कि कुछ एनालिस्ट वहाँ पर बात कर रहे थे कि अगर Fed rate cut करने में एग्रेसिव होता है तो ये क्लियर साइन होगा कि इकॉनमी इकॉनमी में स्लो डाउन है। तो इस वजह से वहाँ पर मार्केट ने नेगेटिविटी दिखाई। हालांकि अगर आप डाउ फ्यूचर की बात करोगे आज थर्सडे को, तो डाउ फ्यूचर वहाँ पर पॉजिटिव चल रहा है, नैस्डैक फ्यूचर भी पॉजिटिव चल रहा है। तो एक्चुअल इम्पैक्ट जो है वो आज के शाम को जो मार्केट ओपन होगी उनकी तब देखने को मिलेगा। तो ये तो था ग्लोबल news का। अब बात करते हैं Stocks in news जो इंडियन मार्केट में रह सकते हैं। तो सबसे पहले आता है IREDA। इनको पैंतालीस सौ करोड़ का फंड रेज करने का अप्रूवल मिल गया है, जिसमें जिस इस फंड रेज के बाद जो गवर्नमेंट की स्टेक है वो सात परसेंट से डाइल्यूट हो जाएगी इस कंपनी में। साथ ही NTPC green energy के आईपीओ की काफ़ी अटकलें लगाई जा रही थी, तो उन्होंने डीआरएचपी फाइल कर दिया। दस हज़ार करोड़ वो फ्रेश इशू करेंगे, पैसा मार्केट से रेज करेंगे दस हज़ार करोड़। तो ये भी जैसे ही सेबी का अप्रूवल आएगा तो ये आईपीओ भी आता दिखेगा और एक्सपेक्टेशन है कि इस आईपीओ को भी बम्पर रिस्पॉन्स मिलता दिखेगा। बात करते हैं अगली कंपनी की, Nazara Tech भी खबरों में रहेगा, क्योंकि Nazara Tech पे ये बात हो रही थी कि वो फंड रेज करने वाले, तो फाइनली उन्होंने बता दिया नौ सौ करोड़ का फंड रेज करेंगे थ्रू प्रेफरेंशियल इशू। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि एब्सोल्यूट स्पॉट्स में भी वो अपनी स्टेक बढ़ा रहे हैं। अब बात करते हैं अगली कंपनी की, Aurobindo. Aurobindo फार्मा जो है वो 49 परसेंट जी एल एस फार्मा में स्टेक खरीदने वाला है लगभग बाईस करोड़ में, तो ये भी आज खबरों में रह सकता है। इसके साथ aditya birla capital को अप्रूवल मिल गया है, जो उनको एमलगमेशन करना था aditya birla फाइनेंस के साथ, तो आरबीआई का अप्रूवल उनको मिल चुका है, तो ये भी आज सुर्खियों में रह सकता है। साथ ही ion exchange की बात करेंगे, ion exchange को लगभग एक सौ इकसठ करोड़ का, वन सिक्सटी वन करोड़ का ऑर्डर मिलता दिखा है adani power से, तो ये भी एक बड़ी खबर है जो नया ऑर्डर ion exchange को मिला है। इसके अलावा अगर बात करेंगे तो GE T&D India के प्रमोटर है, वो लगभग ग्यारह परसेंट का हिस्सा ओ एफ एस के ज़रिए बेचेंगे और ओ एफ एस का जो प्राइस रखा गया है चौदह सौ रुपये पर share रखा गया है। तो बड़ी बिकवाली एक एम एन सी कंपनी में आपको देखने को मिलेगी। अब अगर बात करेंगे ब्लॉक डील की, तो ब्लॉक डील में क्यू एस आर एशिया जो कि प्रमोटर है Burger King के, उनकी तरफ से एक करोड़ share की बिकवाली देखी गई है एक सौ पाँच रुपये पे, और ख़रीदार है मेरा ही एसेट म्यूचुअल फंड, उनकी तरफ से इस डील में खरीदारी देखी गई है। तो ये तो ही ब्लॉक डील की बात। अब बात कर लेते हैं एफ आईज़ और डी आईज़ के डेटा की। तो एफ आईज़ और डी आईज़ के डेटा की अगर आप बात करेंगे तो लगभग दोनों ही इंस्टीट्यूशंस की तरफ से बाइंग देखी गई है। एफ I eyes ने जहाँ ग्यारह सौ चौवन करोड़ की बाइंग करी है, वहीं डी आईज़ ने वन फिफ्टी टू करोड़ की बाइंग करी है। तो बाइंग का नंबर दोनों ही इंस्टीट्यूशन से छोटा है, लेकिन बाइंग करने का जो रुझान है, पॉजिटिविटी है, वो अभी भी बरकरार है इंडियन मार्केट में। तो ये थी कुछ बिग न्यूज़ जो आज मार्केट में चर्चा में रह सकती है। होपफुली आपके काम आएगी। अगर आपको ये स्टॉक की न्यूज़ अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक करके और कमेंट करके सपोर्ट जरूर कीजिएगा। Thank you so much.